हेलो दोस्तों, मैं जयकांत सैनी स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल BharatIQ में। हम डिस्कस करें Rajasthan Patrika newspaper Jaipur edition 28 अक्टूबर। तो बने रहिए इस वीडियो के साथ तक। There is lot to know and lot to discuss. तो आइए शुरू करते हैं आज का डिस्कशन। पेज नंबर पर बात की जा रही है, ये यहाँ पे न्यूज़ कवर की गई है। ये केंद्र सरकार ने भी अधिसूचना जारी कर दी गई है। इससे क्या होगा कि जम्मू और जम्मू कश्मीर जो है और लद्दाख में ये प्रावधान लागू किए हैं कि अब देश का कोई भी नागरिक वहाँ पर ज़मीन खरीद सकेगा। ये प्रावधान लागू कर दिए गए हैं, पहले ऐसा नहीं होता था। तो ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है होम मिनिस्ट्री के तहत। तो ये सारी की सारी चीज़ें हैं, तो इससे संबंधित कुछ फैक्ट हम देख लेते हैं अब क्या बन सकते हैं इंपॉर्टेंट। तो Jammu and Kashmir reorganisation bill 2019 में लाया गया था, आपको पता होगा। इसके तहत अनुच्छेद 370 को हटा दिया गया और जम्मू एंड कश्मीर को जम्मू जम्मू एंड कश्मीर व लद्दाख को यूटी बना दिया। यानी कि ये एक राज्य था, इनको तोड़ करके यूटी बना दिया। दो यूटी बन गए, ये यूनियन टेरिटरी इनको हम बोलते हैं, जम्मू एंड कश्मीर और दूसरी लद्दाख, राइट। ये ध्यान में रखिएगा, दो यूटी बन गए अभी। अब यहाँ पे क्या किया गया है, एलजी जो है लेफ्टिनेंट गवर्नर, इनका नाम बताइए कमेंट बॉक्स में, वर्तमान में कौन है जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर, इनका नाम बताइए। तो ये जो है वो मंत्री परिषद की सलाह पर काम करेंगे, इस प्रकार से काम होगा वहाँ पे अभी। तो एलजी जो है मंत्री परिषद सलाह देगा, वो उसके हिसाब से फिर जो भी आ, मतलब जो भी चीज़ें डिसीजन निकालने हैं, जो भी नोटिफिकेशन निकालने हैं, क्योंकि आपको पता है गवर्नर के नाम से ही सारे के सारे काम होते हैं जितने भी राज्य हैं, तो वहाँ पे एलजी ये काम करेंगे अभी मंत्री परिषद की सलाह पर। और एक और चीज़ मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर दो यूटी बनाई गई, जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख, राइट। जम्मू एंड कश्मीर के अंदर लेजिस्लेटिव असेंबली को रखा गया है, यानी कि वहाँ पे सीएम बनेगा, विधान परिषद रहेगी, लेकिन लद्दाख के अंदर कोई विधान परिषद नहीं होगी, वहाँ पे कोई लेजिस्लेटिव असेंबली नहीं होगी। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, जानना जरूरी है। अनुच्छेद पैंतीस ए को भी हटाया गया है, ये इंपॉर्टेंट है। इससे क्या हो गया है, अब जो बात की जा रही है, यहाँ पर कोई भी व्यक्ति जमीन खरीद सकता है जो कि जम्मू कश्मीर से बाहर का है। पहले ऐसा नहीं हो सकता था, व्यापार कर सकता है, वहाँ पर जाकर के उद्योग लगा सकता है, लेकिन कृषि भूमि को लेकर के कुछ बंदिशें अभी भी लागू हैं। पर शिक्षा व स्वास्थ्य को लेकर के कृषि कृषि जो योग्य भूमि है उसको भी खरीद, वो भी खरीदी जा सकेगी, ये बात की गई है इसमें। मतलब शिक्षा व स्वास्थ्य संबंधी कोई भी प्रोजेक्ट है उनको लेकर के यदि कोई भूमि भूमि खरीदनी है जम्मू कश्मीर के अंदर तो उसके लिए अलाउ किया है वहाँ पे, अदरवाइज अन्य चीज़ों के लिए आप कृषि भूमि को नहीं खरीद सकते। अभी इस पर एक बैन है, इससे बंदिश लगाई गई है। तो मंगलवार को ये नोटिफिकेशन जारी किया है गृह मंत्रालय के द्वारा, तो ये इंपॉर्टेंट बन जाता है। इसीलिए मुझे मुझे मेरा आपसे प्रश्न है, कमेंट बॉक्स में बताइए कमेंट करके कि भारत के अंदर वर्तमान में कितनी यूटी है और कितने राज्य हैं, उनके नंबर बताइए मेरे को कि कितनी यूटी हैं और कितने राज्य हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। तो ये सारे के सारे फैक्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अनुच्छेद तीन सौ सत्तर हटा दिया गया है, पैंतीस ए के तहत ये सारे के सारे प्रावधान रहते थे कि जम्मू कश्मीर में कोई बाहरी व्यक्ति चीज़ें नहीं, संपत्ति नहीं कर सकता है, बिजनेस नहीं कर सकता है। तो ये अभी सारी की सारी चीज़ें हटा दी गई हैं, तो अब फ्रीली मतलब अदर स्टेट की तरह वहाँ पे हम काम कर सकते हो। तो इंपॉर्टेंट है, जाना जरूरी। जम्मू कश्मीर बहुत ज़्यादा चर्चा में रहता है।
पेज नंबर में बात की जा रही है, ये बात की जा रही है भारत और अमेरिका के बीच एक समझौता हुआ है, बीईसीए समझौता। ये समझौता टू प्लस टू डायलॉग बहुत ही फेमस होता है। ये two two plus two dialogue रक्षा मंत्रालय और विदेश मंत्रालय, ये दो मिनिस्ट्री बैठती हैं, यानी कि अमेरिका का रक्षा मंत्रालय और भारत का, सॉरी अमेरिका का रक्षा मंत्रालय और विदेश मंत्रालय सेम भारत का, दोनों इनके मिनिस्टर बैठते हैं। तो इस प्रकार से टू प्लस टू डायलॉग ये होता है। तो भारत का अमेरिका के साथ बीईसीए समझौता हुआ है। ये समझौता सैन्य और सुरक्षा को लेकर के किया गया है, ये जो एग्रीमेंट किया गया है, इसका फुल फॉर्म याद रखिएगा, इसका नाम है basic exchange and cooperation agreement. तो ये बीसीए का फुल फॉर्म है जो कि अभी रिसेंटली किया गया है। तो वहाँ के मैं आपको कल भी न्यूज़ कवर आई, कवर कराई थी कि माइक पॉम्पियो जो है वहाँ के, माइक पॉम्पियो और मार्क एस्पर, ये वहाँ के विदेश मंत्री हैं और ये रक्षा मंत्री हैं वहाँ पर, माइक पॉम्पियो मार्क एस्पर। तो ये दोनों भारत आए हैं और भारत के रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह जी और एस जयशंकर एस जयशंकर विदेश मंत्री, इनके नाम भी आपको पता होना चाहिए। तो इनकी मीटिंग हुई है टू प्लस टू डायलॉग के तहत और यहाँ पे ये समझौता किया गया है बीईसीए समझौता, basic exchange and cooperation agreement. Important है, याद रखिएगा आप, एग्जाम में पूछा जा सकता है आगे। पेज नंबर पर बात की जा रही है, ये क्या बात की जा रही है कि जयपुर में पश्चिमी थिएटर कमान का मुख्यालय बन सकता है। अब थिएटर का मतलब ये मत समझना कि फिल्में देखने की जगह, थिएटर वो नहीं होता है एक्चुअली, ये इनके यूनिट एक कमांड एरिया होता है जहाँ पे कि सैन्य, इनके जो सैन्य लोग हैं, जो सैनिक लोग हैं वहाँ पे रहते हैं, उसको थिएटर उन्होंने बोला है। तो उसकी कमान का जो मुख्यालय है वो पश्चिमी कमान का, तो वो जयपुर में हो सकता है, ऐसी बात की जा रही है। तो देख लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें। तो ये यहाँ पे बात की गई है। अब वो करेगा क्या, वो संभालेगा पाकिस्तान से लगी जो सीमा है वो सारी की सारी सीमा संभालेगा पश्चिमी थिएटर जो कमांड है वो पाकिस्तान से लगी जितनी सीमा, यानी कि नॉर्थ से लेकर और वेस्टर्न वाला जो पार्ट है, नॉर्थ वेस्ट वाला पार्ट है, पूरी की पूरी संभालेगा उत्तर से दक्षिण तक, जितनी भी मतलब जो गुजरात तक बॉर्डर लगता है। और इसके अलावा एक विशिष्ट उत्तरी कमान होगी जो कि चीन के लिए डेडिकेटेड होगी, ये भी इसमें बताया गया है कि एक विशिष्ट उत्तरी कमान जो कि चीन को संभालेगी, ये बात बताई गई है। अब ये जो पश्चिमी थिएटर कमान है ये संभालेगी सियाचिन ग्लेशियर से लेकर के गुजरात तक की जो नियंत्रण रेखा है। आप मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि भारत और पाकिस्तान के बीच कौन सी रेखा है, उस रेखा का नाम बताइए, ठीक है ना। तो एलओसी जो है, लाइन ऑफ कंट्रोल जो है, वो लगती है पाकिस्तान के साथ में ऊपर, तो यहाँ पे और रेखा का नाम मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। तो सियाचिन ग्लेशियर के इंदिरा कॉल, मतलब कि भारत का जो मुख्य भूमि है उसका जो उत्तरतम बिंदु है, सबसे ऊपर जो बिंदु, बिंदु, जो, जो बिंदु है ये काराकोरम एरिया के अंदर आता है इंदिरा कॉल, उससे लेकर के ये चालू होगी सीमा जो कि वेस्टर्न कमांड संभालेगी और गुजरात तक संभालेगी। ये सीमा जो है, ये जो सीमा गुजरात तक लगती है पाकिस्तान के साथ में, उत्तर से गुजरात तक ये पूरा का पूरा एरिया संभालेगी पश्चिमी थिएटर कमान। ये इंपॉर्टेंट है।
इंदिरा कॉल मैंने आपको बता दिया, उत्तरी बिंदु है सबसे ऊंचा। इंदिरा पॉइंट दक्षिणतम बिंदु है भारत का सबसे मतलब नीचे दक्षिणतम जो बिंदु है भारत की मुख्य भूमि पर। याद रखिएगा मैं वर्ड बोला हूँ, भारत की मुख्य भूमि पर उत्तरी बिंदु है सबसे ऊपर इंदिरा कॉल और दक्षिणी है इंदिरा पॉइंट। अब वेस्टर्न मतलब पूर्वी और पश्चिमी बिंदु जो है भारत के जो लास्ट बिंदु है उनके नाम आप मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। पेज नंबर उन पर बात की जा रही है, ये क्या बात की जा रही है, एक मिशन है नासा का, इसका नाम है सोफिया मिशन। तो यहाँ पे इसकी न्यूज़ कवर की गई है सोफिया मिशन के बारे में कि पानी के प्रत्यक्ष सबूत मिल गए चांद पर। हम बात कर रहे हैं मून की, अभी मून पे भारत भी कई सारे मिशन छोड़ चुका है, चंद्रयान मिशन भी भारत ने भेजा हुआ है मून को लेकर के। तो ये चांद की बात की जा रही है यहाँ पे, तो चांद पर सोफिया मिशन भेजा है नासा ने। तो यहाँ पे पहली बार पानी के प्रत्यक्ष सबूत मिल गए, ये बात बताई गई है नासा के द्वारा। नासा का ये जो है मिशन सोफिया, इसका फुल फॉर्म याद रखिएगा, stratospheric observatory for infrared astronomy. तो ये इसका मिशन है, सोफिया इसको शॉर्ट में बोला जाता है नासा का, ये नाम याद रखिएगा। तो इसके तहत पानी के सबूत मिल गए हैं प्रत्यक्ष रूप से वहां पे, राइट। अब एक प्रोग्राम और चल रहा है आर्टेमिस प्रोग्राम। तो आर्टेमिस प्रोग्राम के तहत क्या किया जाएगा कि ह्यूमन को यानी मानव को चांद पर ले जाने की तैयारी है, यानी कि एक तरीके से टूरिज्म भी स्टार्ट किया जाएगा। इसके लिए इलोन मस्क का नाम सुना होगा, टे-, टेस्ला कंपनी जो है उसके हेड हैं, वो कई सारे डेवलपमेंट करते रहते हैं। वो भी चाह रहे हैं कि पर्यटन के क्षेत्र में कुछ डेवलपमेंट किए जाएं और लोगों को चांद पर भी ले जाए घुमाने के लिए। तो ये एक प्रोग्राम है आर्टेमिस प्रोग्राम के तहत मानव को चांद पर ले जाने की तैयारी है 2024 तक नासा के द्वारा, ये बात भी यहाँ पे बताई गई है। तो याद रखिएगा आर्टेमिस प्रोग्राम का संबंध है मानव को चांद पर ले जाने संबंधी, और सोफिया का भी फुल फॉर्म याद रखिएगा आप। अब यहाँ बताया गया कि पानी पहले की तुलना में 20% ज़्यादा मिला है, यानी कि चांद पर पहले भी गया गया जाया गया है, लेकिन उससे भी ज़्यादा पानी इस बार मिला है, परंतु सहारा रेगिस्तान से कम पानी मिला है, मतलब जितना पानी सहारा रेगिस्तान में उससे कम है यहाँ पे, तो ये बात भी बोली गई है। अब सोफिया ने चांद के दक्षिणी गोलार्ध में स्थित धरती से दिखाई देने वाले सबसे बड़े गड्ढे में से एक, ये है क्लेवियस क्रेटर, ये बात की गई है क्लेवियस क्रेटर। ये कहाँ की बात की जा रही है, सोफिया गया है चांद, चांद के भी साउथर्न पार्ट जो है, दक्षिण जो पार्ट है, दक्षिण गोलार्ध जो वाला हिस्सा है, वहां पे एक क्रेटर है। क्रेटर मतलब गड्ढे जैसे भाग हो जाते हैं जहाँ पे कि पानी भर जाता है, तो उनको हम बोलते हैं क्रेटर। वो गड्ढे जैसी एक आकृति बन जाती है, वो होते हैं क्रेटर। तो उसमें नाम है ये क्लेवियस क्रेटर। क्लेवियस क्रेटर ने पानी के अणुओं का पता लगाया है अभी सोफिया मिशन ने, तो ये बात बताई गई है। अब पानी के अणुओं को आपको पता है केमिकल जो है फॉर्मूला उनका एच टू बोला जाता है, ये भी आपको पता होना चाहिए, पूछा सकता है एग्जाम के अंदर। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं। अब मेरा प्रश्न आपसे यहाँ पर यह है कि मैं पहले ही अपने कुछ एक डेढ़ महीने पहले डिस्कशन में बताया था कि Rajasthan के अंदर एक क्रेटर खोजा गया है, तो उस क्रेटर का नाम और किस जिले के अंदर खोजा गया है, वो राज-, भारत का तीसरा बड़ा क्रेटर है उसको बताया जा रहा है Rajasthan के अंदर जो खोजा गया है, तो उसका नाम और किस जिले में खोजा गया है वो मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, बहुत ही इंपॉर्टेंट बन जाता है इस प्रकार की न्यूज़। तो आप याद रखिएगा क्लेवियस क्रेटर के बारे में, कहाँ पे मिला है ये, चांद के दक्षिणी गोलार्ध हिस्से पर।
तो ये देख सकते हैं आप, ये है गड्ढे जैसे भाग, और यहाँ पर जो पानी के बताया गया है ब्लू ब्लू कलर में, ये पानी की उपस्थिति दर्ज की गई है यहाँ पे। तो ये चांद का ही भाग है, दक्षिणी भाग ये बताया गया है जो। तो ये एक बेसिक आइडिया आपको यहाँ से लगेगा पिक्चर के थ्रू। पेज नंबर छः पे बात की जा रही है, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर एक एडिटोरियल है, इसमें बताया गया तोते को चाहिए पिंजरे से आज़ादी, ये बात की जा रही है सीबीआई की। तो ये वरुण तनखा जी हैं, सुप्रीम कोर्ट में एडवोकेट हैं, ये इनके द्वारा एक लिखा गया है लेख यहाँ पे। तो इसके संबंध में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जान लेते हैं हम। सीबीआई की बात चल रही है यहाँ पे। अच्छा, सीबीआई के संबंध में आप मेरा एक वीडियो देख सकते हैं आई बटन पर क्लिक करके यहाँ पर। तो यहाँ मैंने सुशांत सिंह राजपूत को लेकर के एक वीडियो बनाया था, जिसमें मैं सीबीआई की बहुत ही इंपॉर्टेंट आपको चीज़ें समझाई हैं, इसकी भूमिका कैसे है, कैसे बना, क्या काम होते हैं, कैसे चीज़ें होती हैं, फंक्शंस क्या हैं उसके, तो डिटेल मैंने समझा है। तो यदि आप देख सकते हैं तो आई बटन पर जाके वहाँ देख सकते हैं वीडियो को, मैं आपको लिंक दे दूंगा यहाँ पे। तो सीबीआई का जो गठन है वो दिल्ली पुलिस एस्टेब्लिशमेंट एक्ट 1946 के तहत किया गया। मतलब इसकी अपनी खुद की कोई पावर नहीं है, कोई एक्ट नहीं है। ये दिल्ली पुलिस एस्टेब्लिशमेंट एक्ट से पावर अपनी गेन करता है 1946 जो है। अब सीबीआई को सुपरवाइज करने का काम कौन करता है? सीवीसी यानी कि सेंट्रल विजिलेंस कमीशन। इसके वर्तमान में कौन है इसके कमीशन, नाम बताइए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जल्दी से। तो ये प्रश्न पूछा गया है एग्जाम में कि सीबी जो सीबीआई है उसका सुपरविजन करने का काम कौन करता है, ये एग्जाम प्रश्न आ चुका है डायरेक्टली। तो ये काम सीवीसी करता है। अब सीबीआई के बारे में ये बताया है कि इसको पूर्णतः स्वायत्तता नहीं है, यानी कि इसको ऑटोनॉमी नहीं है पूर्णतः सीबीआई को। इसमें क्या होता है कि जितने भी हायर ऑफिसर होते हैं सारे के सारे आईपीएस रैंक से होते हैं, उनको कहीं ना कहीं से प्रतिनियुक्ति पर लाया जाता है वहाँ पे, तो वो गवर्नमेंट के कंट्रोल में रहते हैं सारे के सारे। एक मामले में सुप्रीम कोर्ट ने कहा भी था कि हमें आवश्यकता है कि सीबीआई की संरचना में परिवर्तन होना चाहिए, यानी कि इसका अलग से एक्ट बनना चाहिए, इसको ऑटोनॉमी मिलनी चाहिए, इसको वित्तीय ऑटोनॉमी मिलनी चाहिए। तो इस प्रकार की चीज़ें होनी चाहिए सीबीआई को लेकर, सीबीआई को लेकर के अच्छा बनाने के लिए, ताकि ये ट्रांसपेरेंट तरीके से काम कर सके और एक पपेट या तोते की तरह ना रह जाए ये। अब अमेरिका का उन्होंने उदाहरण दिया है, ये अमेरिका में 1908 में एफबीआई का गठन किया गया था। एफबीआई अमेरिका की एजेंसी है, बहुत ही बड़ी जांच एजेंसी है, आपने इसका नाम बहुत सुना होगा, कई सारी इंग्लिश फिल्म में नाम सुना होगा एफबीआई का। तो इसका जो गठन है वो विशेष जांच दल के तौर पर किया गया है एफबीआई का। अब इसको ऑटोनॉमी बहुत अच्छी है। यहाँ पे जो प्रेसिडेंट है वहाँ के, यूएसए के जो प्रेसिडेंट हैं ट्रम्प, ट्रम्प साहब हैं वर्तमान में, वो भी इसके क्रियाकलापों में हस्तक्षेप नहीं करते हैं और एफबीआई के पास स्वतंत्रता है पूरी और वित्तीय स्वतंत्रता भी है इसके साथ, यानी कि फाइनेंशियल भी उसे कोई ज़्यादा किसी से मतलब कहते हैं ना कि आप किसी से डिमांड करते हो चीज़ें आपके पास पहुंचती हैं, तो उसको लेकर के पूरी ऑटोनॉमी उसके पास, फाइनेंशियल भी तो वो स्ट्रॉन्ग है अपनी चीज़ों को लेकर के, अपनी एक्टिविटीज़ को लेकर के। तो सारी की सारी चीज़ें हैं। हमारे यहाँ पे आपको पता है कि सीधे पीएम, पीएम जो होते हैं उनका डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट रहता है सीबीआई को लेकर के, कहाँ जाँच करनी है, कैसी जाँच करनी है। पॉलिटिकली चीज़ें काफ़ी ज़्यादा प्रभावित रहती हैं भारत के अंदर सीबीआई को लेकर के। तो ये बात की जा रही है कि इसकी संरचना में बदलाव करने की आवश्यकता है ताकि लोगों को सही न्याय मिल सके और जो भरोसा है सीबीआई को लेकर के वो जनता का विश्वास है, लोगों का विश्वास है वो कभी टूटे ना और सीबीआई एक भरोसेमंद संस्था बनी रहे। तो ये सारी की सारी चीज़ें हैं, इंपॉर्टेंट है, जाना जरूरी है आपके लिए। आगे देखते हैं पेज नंबर सात में बात की रही है, कर रहे हैं हम नासा की। नासा ने अभी हमने बताया आपको कि चंद्रमा पे वो साउथ जो गोलार्ध है, दक्षिणी गोलार्ध है, वहाँ पे उन्होंने पानी का पता लगाया है। अब हम बात कर रहे हैं मार्स मिशन की। मैं आपको बताया था मार्स मिशन अभी कुछ दिनों पहले कि हम धरती से भी मतलब पृथ्वी से उसे देख पा रहे थे पूरब दिशा में, पृथ्वी के नज़दीक आ गया था मार्स ग्रह जो है। मार्स ग्रह को रेड ग्रह, लाल ग्रह भी बोला जाता है, आयरन की उपस्थिति के कारण। तो उस ग्रह की बात चल रही है अभी सारी की सारी। तो ये रोवर है, एक रोवर का पिक्चर है यहाँ पे ये, तो हम देखते हैं क्या है अब ये। नासा ने मार्स 2020 रोवर जो है, नासा ने क्या किया, मार्स 2020 रोवर को मंगल ग्रह पर उतारने के लिए जगह खोज ली है। ये बात बताई गई है कि मंगल ग्रह पे कहाँ पे उतारा जाएगा उसके लिए जगह खोज ली है नासा ने। अब ये जो रोवर है इसका नाम है परसर्वरेंस, ये नाम याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। इस रोवर का नाम है परसर्वरेंस है, जो नासा भेजेगा अभी मंगल ग्रह पे, यानी कि मार्स ग्रह पे। तो यहाँ पे एक स्थान है जजेरो क्रेटर स्थान, इस स्थान पर जाएगा ये रोवर, जजेरो क्रेटर स्थान पर। क्रेटर में आपको बता चुका हूँ, गड्ढे नुमा एक स्थिति हो, एक आकृति बन जाती है जिसमें बाद में पानी भर जाता है, उसको हम क्रेटर बोल देते हैं। क्रेटर झील बन जाती है बाद में। वो क्रेटर एक प्रकार से गड्ढे होते हैं, पानी भर जाता है, वो झील बन जाती है, क्रेटर झील उनको बोलते हैं हम। तो जजेरो क्रेटर स्थान पर नासा अपना रोवर उतारेगा। इस रोवर का नाम है परसर्वरेंस, ये आप याद रखिएगा। रोवर का पिक्चर मैं आपको यहाँ दिखा चुका हूँ। यहाँ पर ये क्या काम करेगा, जीवन की संभावना कितनी बनती है वहाँ पे, क्या पॉजिटिव बनती है, उसके साथ साथ उसकी जियोलॉजिकल यानी भूगर्भीय परिस्थिति या मौसम का अध्ययन करेगा ये रोवर परसर्वरेंस, ये इंपॉर्टेंट है। अब ये जो रोवर है ये लॉन्च किया गया है जो, ये तीसरा लॉन्च है दुनिया के अंदर। पहला लॉन्च किया था यूएई ने, इसका नाम था होप। होप जो भेजा गया था मिशन, उसका नाम वो यूएई ने भेजा था। दूसरा फिर है चाइना तियानवेन फर्स्ट, ये आप इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा याद रखिएगा आप दोनों के दोनों नाम। थर्ड लॉन्च किया है नासा ने, इस मिशन का नाम, इस रोवर का नाम रखा है परसर्वरेंस, तो इंपॉर्टेंट बन जाता है ये। तीनों के नाम आपको पता होना चाहिए कि क्या क्या नाम है, आपसे पूछे जा सकते हैं एग्जाम के अंदर कि ये तीसरा लॉन्च भी है नासा का, इसके बारे में भी आपको थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए। और ये आप देख सकते हैं रोवर की पिक्चर है यहाँ पे, ये इसका जो न्यूज़ कवर किया गया है यहाँ पे, ये देख सकते हैं आप किस प्रकार से गड्ढे में झील जैसी आकृति बन जाती है, तो उसको हम क्रेटर बोल देते हैं। तो यहाँ पे बात की गई है क्या मंगल पर मौजूद थी झील जिसमें नदी भी बहती थी, तो ये सारे के सारे काम किए जा रहे हैं। ये जो भी भेजा गया है रोवर इसके थ्रू, तो रोवर का नाम जरूर याद रखिएगा और उससे पहले क्या क्या मिशन भेजे गए हैं उनके बारे में भी आपको एक आइडिया होना चाहिए, बेसिक आइडिया, क्योंकि एग्जाम में प्रश्न बन जाते हैं। आजकल काफ़ी टफ कॉम्पिटिशन हो गया है, तो थोड़ी प्रश्न की प्रवृत्ति भी चेंज हो गई है थोड़ी सी।
पेज नंबर आठ बात की जा रही है, ये बात की जा रही है चौरासी खंबा, चौरासी खंबा कामा भरतपुर में स्थित है, ये बात की जा रही है यहाँ पे। तो इसकी दुर्दशा को लेकर के बात की जा रही है कि जो आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट है इसके ऊपर कोई ध्यान नहीं दे रहे हैं, मतलब इसकी दुर्दशा होती जा रही है, काफ़ी अच्छा घूमने का स्थान है ये। तो इससे संबंधी एक प्रश्न बनता है मेरा, चौरासी खंबे की छतरी Rajasthan के किस जिले में, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मेरे को उत्तर बताइए इसका भी आप तुरंत। पेज नंबर नाइन पे बात की जा रही है, ये क्या बात की जा रही है कि कोविड नाइन्टीन के दौरान जो भी कर्ज से कर्ज के संबंध में जो भी इंस्टॉलमेंट चल रही थी उनकी, उनके संबंध में बताया गया है कि कोविड नाइन्टीन के दौरान जो कर्ज है उस पर ब्याज से ब्याज पर छूट देने हेतु आरबीआई ने भी अधिसूचना जारी कर दी है, यानी कि नोटिफाई कर दिया है इस चीज़ को, ब्याज पर ब्याज यानी कि कंपाउंड इंटरेस्ट। मैंने बताया था आपको, जैसे कि सौ रुपये आपने लोन लिया है उस पर दस रुपये ब्याज हो गई तो कितना हो गया टोटल एक सौ दस। फिर इस एक सौ दस पे जो भी इंटरेस्ट रेट है वो इस पर चलेगी, फिर टोटल हो जाएगा, फिर ये इस पर चलती है। इस प्रकार से हम बोलते हैं कंपाउंड इंटरेस्ट। सिंपल इंटरेस्ट क्या होता है? सिंपल इंटरेस्ट होता है जैसे कि हंड्रेड रुपीज़ आपने किसी लिए हैं तो यदि इस पर टेन परसेंट ब्याज की दर है तो केवल इस पर दस दस रुपये की ब्याज ही चलती जाएगी, हमेशा दस रुपये की ब्याज रहेगी, इस पर ब्याज कभी चेंज नहीं होगी। इसको हम बोलते हैं सिंपल इंटरेस्ट। आपके मैथ में भी पूछा जाता है ये। तो मॉरेटोरियम मैं आपको बता चुका हूँ कई बार, मॉरेटोरियम बहुत ही इंपॉर्टेंट एक वर्ड बन जाता है, पूछा जा सकता है एग्जाम में इसके इसके बारे में आपसे। और यहाँ पे उसी में बताया गया था कि ब्याज से ब्याज, मतलब ब्याज से ब्याज पर छूट देने के प्रावधान के संबंध में अभी कोर्ट ने आदेश भी दिया था, तो अभी आरबीआई ने मान लिया है, नोटिफाई कर दिया है इसको कि हम उस समय के जो कर्ज लिया गया उस पर ब्याज से ब्याज पर छूट देंगे, उनको कैशबैक के माध्यम से ये भेजा जाएगा जो भी छूट दी जाएगी इस प्रकार से। पेज नंबर नौ पर बात की जा रही है, ये बात की जा रही है कि हैदराबाद एयरपोर्ट एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, इस एयरपोर्ट का नाम याद रखिएगा, राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट हैदराबाद। इसने ई बोर्डिंग की सुविधा शुरू कर दी है अभी। ई बोर्डिंग क्या होता है, जब भी आप एयर और की किसके लिए ये इंटरनेशनल पैसेंजर जो है, इंटरनेशनल यात्रियों हेतु शुरू की है अभी ये ई बोर्डिंग की सुविधा। जब आप एयरपोर्ट पर जाते हैं तो आपके डॉक्यूमेंट्स चेक होते हैं, पासपोर्ट होता है आपका और कई सारे आपके टिकट्स जो होते हैं उसमें बोर्डिंग पास होता है, उसको चेक किया जाता है, वो फिजिकल फॉर्म में होते हैं वो। लेकिन ई बोर्डिंग का मतलब है कि आपकी मोबाइल फ़ोन या आपके टैबलेट जो भी आपके पास चीज़ें हैं वहाँ पे स्कैनिंग की व्यवस्था होगी प्रॉपर, मतलब आपको मतलब कॉन्टैक्टलेस चीज़ें होंगी इसमें सारी की सारी, आपको फिजिकल फॉर्म में कुछ नहीं होगा। तो वहाँ पे ई वोटिंग की सुविधा स्टार्ट कर दी गई है ये, तो इससे आसानी रहेगी पैसेंजर्स को, टाइम भी कम लगेगा उसमें। तो ये अच्छी सुविधा है, कोविड नाइन्टीन को ध्यान में रखते हुए ये किया गया है। तो मतलब एक अच्छी पहल है एक इस प्रकार से जो जो हैदराबाद एयरपोर्ट ने शुरू की है। अच्छा, मेरा कुछ बच्चों ने मेरे से प्रश्न भी पूछा है, कई बार जिज्ञासा रहती है उनकी, उन्होंने प्रश्न ये पूछा कि हम कभी भारत में यदि फ्लाइट से यात्रा करते हैं, सपोज हम दिल्ली से बेंगलोर जा रहे हैं, तो क्या हमें पासपोर्ट की ज़रूरत होती है? तो वहाँ पे आपको पासपोर्ट की ज़रूरत नहीं होती है। भारत की जितनी भी पूरी की पूरी टेरिटरी है, आप यदि आपके पास पासपोर्ट नहीं भी है तभी भी आप एयर से यात्रा कर सकते हो, यानी हवाई जहाज़ से यात्रा कर सकते हो। केवल जब आप भारत भारत की सीमाओं के बाहर आप कहीं देश में जाते हो तो आपको पासपोर्ट की ज़रूरत पड़ती है। तो ये आपको एक आइडिया होना चाहिए बेसिक।
पेज नंबर दस से बात की जा रही है, ये बात की जा रही है कि यूएस के प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप साहब ने अभी एक लेडीज है, इनका नाम है एमी बनी, एमी बनी को आजीवन आजीवन समय के लिए क्या बना दिया है, जज बना दिया है। एमी कॉनी बैरेट, इनका नाम है एमी कॉनी बैरेट, इनको आजीवन के लिए नॉमिनेट कर दिया है सुप्रीम कोर्ट के जज के लिए। तो ये यहाँ पे खबर है कि इनको नॉमिनेट कर दिया सुप्रीम कोर्ट के जज के लिए। ये क्या किया है, सीनेट, सीनेट क्या है वहाँ पे, ये उनका उच्च सदन है, जैसे कि भारत में राज्यसभा है तो वहाँ पे सीनेट है, और house of Republic house of Republican जो है वहाँ पे, सॉरी हाउस ऑफ कॉमन जो है वहाँ पे, तो वो होता है वहाँ पे लोअर हाउस। तो लोअर हाउस और अपर हाउस दो प्रकार से हैं। वहाँ की संसद को कांग्रेस बोला जाता है, ये बेसिक आइडिया आपको होने चाहिए। तो ये सीनेट में रिपब्लिकन्स का बहुमत है, रिपब्लिकन्स पार्टी से ही डोनाल्ड ट्रंप आते हैं, तो रिपब्लिकन जो पार्टी है उसका सीनेट में बहुमत है। वहाँ पे उन्होंने इनका नाम नॉमिनेट कर दिया है जज के लिए, एमी कॉनी बैरेट का। लेकिन ये आजीवन के लिए कर दिया गया है, तो इसका विरोध चल रहा है वहाँ पे कि ये गलत तरीके से इस प्रकार से इन्होंने बनाया है, गैरकानूनी है ये कि आप किसी को आजीवन का समय के लिए वहाँ की जज नियुक्त कर रहे हो। अब मेरा आपसे एक प्रश्न यहाँ पर है कि भारत के अंदर सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के जजों की नियुक्ति किस प्रकार से होती है, आप मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। क्या राष्ट्रपति डायरेक्ट किसी को भी नॉमिनेट कर सकते हैं कि ये जज बन जाएंगे सुप्रीम कोर्ट के या हाई कोर्ट के, तो उसका क्या तरीका रहता है, मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। सिंपल फॉर्म में बताइए कि किस प्रकार से इनकी नियुक्ति होती है। बस पेज नंबर दस से बात की जा रही है, बेंगलोर में एक रिसर्च की गई है, ये पता लगाया गया है कि दुनिया के अंदर कोविड नाइन्टीन से प्रभावित जो होने वाले लोग हैं, सबसे ज़्यादा वो लोग हैं, इनका जो ब्लड ग्रुप है वो ए व ए बी ब्लड ग्रुप वाले, जितने भी ए व ए बी ब्लड ग्रुप वाले लोग हैं वो सबसे ज़्यादा कोविड नाइन्टीन संक्रमण होने वाले लोग हैं, इन पर सबसे ज़्यादा प्रभाव इसका हो सकता है। ये एक रिसर्च में बताया गया है बेंगलोर के अंदर। मेरा आपसे यहाँ पर प्रश्न ये है, कमेंट बॉक्स में बताइए कि ब्लड ग्रुप में कौन सा ब्लड ग्रुप है जो कि सर्वग्राही जिसको बोला जाता है, जो कि सभी को अपना खून डोनेट कर सकता है, वो कौन सा ब्लड ग्रुप है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। पेज नंबर दस से बात की जा रही है, पोलैंड में गर्भपात को बैन कर दिया है, तो उसके विरोध में आवाज़ें उठने लगी हैं। गर्भपात यानी कि जो मेडिकल प्रेगनेंसी टर्मिनेशन जो होता है, तो उसको बैन कर दिया है वहाँ पे कोर्ट ने, तो इसका विरोध हो रही है हो रहा है पोलैंड में। तो देख लेते हैं एक बार उससे संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें। तो बैन लगा दिया है, पोलैंड की राजधानी याद रखिएगा, इसका नाम है वार्सा। अब मेडिकल टर्मिनेशन प्रेगनेंसी एक्ट को लेकर भारत में क्या प्रावधान है, इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो एक एक्ट है उन्नीस सौ इकहत्तर का भारत में। इस उन्नीस सौ इकहत्तर के एक्ट से पहले ये जो आईपीसी का एक्ट है उसके तहत जो सेक्शन है वहाँ से डील होता था, उससे पहले कोई कानून नहीं था। तो उन्नीस सौ इकहत्तर में मेडिकल टर्मिनेशन प्रेगनेंसी एक्ट लाया गया उन्नीस सौ इकहत्तर में। यहाँ पे बीस सप्ताह इसको समय दिया गया, यानी कि बीस सप्ताह तक आप कोई भी जो टर्मिनेशन, जो, जो भी टर्मिनेशन है प्रेगनेंसी का, मतलब कि आप अबॉर्शन करा सकते हो, सिंपल भाषा में ये कह सकते हैं 20 सप्ताह तक आप अबॉर्शन करा सकते हो, उसके बाद आप अबॉर्शन नहीं करा सकते हो। यह कानूनी रूप से अवैध हो जाता है, उसके लिए आपको कोर्ट की परमिशन लेनी होती है, हाई कोर्ट की, तभी आप वो चीज़ें करा सकते हो। तो ये चीज़ें थी, लेकिन अब समय के अनुसार इसकी डिमांड ये उठने लगी कि इसको थोड़ा समय को बढ़ाया जाए, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा मॉडर्नाइज हो गया है समाज, चेंजेस काफ़ी ज़्यादा आ गए हैं। तो इस एक्ट में 2020 में संशोधन किया गया, बिल लाया गया, इसमें ऐसे 24 सप्ताह कर दिया गया है। ये जो टर्मिनेशन है, ये जो प्रेगनेंसी है, अबॉर्शन को अबॉर्शन कराने के लिए अभी 24 सप्ताह समय कर दिया गया है, ये आपको पता होना चाहिए। 20 सप्ताह से बढ़ाकर इसे 24 सप्ताह कर दिया है। अब ये एक चीज़ क्या है, इसमें क्या होता है कि आपको पता है कि जो फीटस होता है, फीटस, तो ये इसमें क्या, आपको ये तो पता होगा कि किसी को भारत में किसी को मारना या खुद को भी मारना एक अपराध है। जैसे कि आपने सुना होगा आईपीसी में सेक्शन 309 जो है वो सुसाइड के लिए भी आपको दंड देने का प्रावधान है, और यदि आप किसी को मारते हो उसके लिए भी आईपीसी में प्रावधान है। तो यहाँ पे क्या होता है कि 20 सप्ताह तक, 20 सप्ताह तक जो आपका फीटस है वो एक, एक शेप नहीं लेता है, मतलब कि जैसे होती है ना कि जो पेट के अंदर, माँ के पेट के अंदर बच्चा जो है शेप लेना स्टार्ट कर देता है, तो ऐसा होता है 20 सप्ताह बाद। तो यहाँ पे ये इनका मानना है कि 20 सप्ताह से पहले तो आप उसे अबॉर्शन करा सकते हो, लेकिन यहाँ पे एक शेप ले लेता है, एक ह्यूमन की फॉर्म ले लेता है, तो एक प्रकार से ये अपराध है, आप उसे मार रहे हो, तो अबॉर्शन करा रहे हो आप, क्योंकि वो एक डेवलपमेंट हो चुका है, एक शेप ले लिया उसने। तो इस प्रकार से उनका मानना है, क्योंकि भारत में तो कानून है सुसाइड को लेकर के, आप, आप दूसरों को किसी को मारते हो उसको लेकर के कानून है, तो आप कैसे उसको मार सकते हो, तो इसीलिए इसको बैन किया गया है यहाँ पे। लेकिन कुछ ऐसी कंडीशन बन जाती है, कई बार सीरियस कंडीशन बन जाती है कि माँ की जो, जो जीवन है उस पर भी खतरा आ जाता है, संकट आ जाता है, तो वहाँ पे कुछ प्रोविजंस है उनके लिए, तो वो हाई कोर्ट से परमिशन लेकर के उसको कराया जाता है। लेकिन अब इसकी डिमांड इतनी उठने लगी कि इसको 24 सप्ताह किया जाए, तो ये इस, इस संशोधन के द्वारा किया गया है, बिल लाया गया 2020 में। तो इसके बारे में आपको एक बेसिक आइडिया होना चाहिए, दोनों के दोनों आपके पता होना चाहिए कि ये एक्ट कब लाया गया था और क्या से क्या प्रावधान अभी कर दिए गए हैं, 20 सप्ताह से 24 सप्ताह से कर दिया गया है। ये आप देख सकते हैं पोलैंड की स्थिति देख सकते हैं, यहाँ पे लोकेशन है पोलैंड, ये यहाँ पे बाल्टिक सी इसके ऊपर हो जाता है नॉर्थ में, लिथुआनिया लिथुआनिया जो है इससे यहाँ पे टच करता है, बेलारूस टच करता है, यूक्रेन टच करता है, स्लोवाकिया टच करता है, जर्मनी टच करता है यहाँ पे। तो ये कुछ कंट्रीज हैं, यूरोप के अंदर ये देश आता है, तो ये इंपॉर्टेंट है, एक आइडिया आपको होना चाहिए बेसिक आपको थोड़ा सा। तो देखते हैं आगे, पेज नंबर 10 से बात की जा रही है, ये बात की जा रही है कि मौसम बदल गया है, बर्फबारी स्टार्ट होने लग गई है। तो यहाँ पे क्या है कि बर्फबारी ज़्यादा हो गई है, तो ये एरिया बात की जा रही है बारालाचा दर्रा की। तो इंपॉर्टेंट चीज़ है, हिमाचल प्रदेश के अंदर है बारालाचा बारालाचा दर्रा जो है, इंपॉर्टेंट बात तो ये आपको पता होना चाहिए कि बारालाचा दर्रा कहाँ पर स्थित है, हिमाचल प्रदेश के अंदर। तो यहाँ पर बर्फबारी के कारण क्या हुआ है कि मनाली लेह मार्ग पर वाहन का आवागमन बंद हो गया है। कहाँ पे? बारालाचा दर्रे पे, क्योंकि ये इसी के थ्रू जाते हैं। अब यहाँ पर दूसरी बात क्या बताई जा रही है कि यह दर्रा यानी कि बारालाचा दर्रा जो है जास्कर रेंज में स्थित है। ये आपको आइडिया होना चाहिए कि बारालाचा दर्रा कहाँ पर स्थित है, तो जास्कर रेंज में स्थित है। अब ये जो दर्रा है क्या करता है? लाहौल हिमाचल प्रदेश को, लाहौल एक जिला है हिमाचल प्रदेश में, उसको लेह से जोड़ने का काम करता है। लेह जिला है लद्दाख का, लाहौल जिला है हिमाचल प्रदेश का, लेह एक जिला है लद्दाख का। तो लाहौल को लेह से जोड़ने का काम करता है कौन सा दर्रा? बारालाचा दर्रा। तो ये इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए। डायरेक्ट प्रश्न पूछा जा सकता है कि बारालाचा दर्रा किन एरियाज को कनेक्ट करता है, तो ये करता है लाहौल को लेह से, और जास्कर रेंज में स्थित है बारालाचा दर्रा। तो I hope कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो ज़्यादा से लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ताकि और भी लोग इस प्रकार की वीडियोस का फायदा उठा सकें। यदि आप मुझे कुछ सुझाव देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में भेज सकते हैं। इसी के साथ धन्यवाद।